मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में बिहार और तिलंगाना को छोड़ कर देश के सभी राजियों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है जमो कश्मीर में भारी बारिश और खराब मौसम के चलते अमरनातियात्रा रोग दी गई है उत्राखंड के चमोली में पहाडों से पत्थर गिरने के चलते बदरिनाथ हाईवे भी बंध है पिछले दस दिनों में ये हाईवे चोथी बार बंध हुआ है वहीं पिथोडा गर्ड जिले के धार चूला में शुकरवार को बादल फटने से पुल बह गया यहां चल गाउं में 200 लोग फस गए है रस्क्यू करने जारी SDRF की टीम भी फस गई है उधर हिमाचल प्रदेश में कालका सोलन हाईवे पर अचानक पहाडों से पत्थर गिरने शुरू हो गया एक कार पत्थरों की चपेट में आने से बालबाल बची जम्मु कश्मीर में खराब मौसम के चलते पहल गाम और बालटाल दोनों रूट पर अमरनाथ यात्रा रोक दी गई है अधिकारियों ने बता है कि मौसम ठीक होते ही यात्रा फिर से शुरू कर दी जाएगी अब तक 80,000 से जादा लोग अमरनाथ की दर्शन कर चुके है मौसम बिभाग ने 8 जुलाई को भारी बारिश का अलट जारी किया है इस बीट जम्मू से पहल गाम के लिए गए 4,600 यात्रियों के जथे को रामबन जिले के चंद्रकोर्ट यात्रे निवास में रोक लिया गया वालटाल रूट के 2,649 शरधालों को आगे जाने की अनुमती दी गए यात्रा ट्रैक पर पहले से रुके 2,670 यात्रियों ने बाबा वर्फानी के दर्शन किये बताया जा रहा है कि पवित्र अमरनाथ गुफा के साथ साथ दोनों यात्रा मार्गों पर भारी बारिश के चलते यात्रा इस्थगित की गई है अधिकारियों ने बताया कि नुन्वान पहलगाम कैंप में 3,200 और बालटाल में 4,000 यात्रियों को रोका गया है तेश बारिश के चलते बालटाल आधार शिविर से पवित्र गुफा की ओर जाने वाले रास्ते पर रेल पत्री जड मोड पर भूस खलन हो गया है ट्रैक पर तेज बहाव के साथ पानी अपने साथ कीचड और पत्थर ले आया इसके चलते ट्रैक पर मलबाई खटा हो गया है यात्रा मार्क पर फसे हुए कई यात्रियों को सुरक्षित स्थानों तक पहुचाने के लिए चलाया गया बचाओ अभियान देश शाम तक जारी रहा वही पश्मी विभोक्ष के कारण जम्मू संभाग के पुँच राजवरी, रामबन, परगवाल, किश्तवार में बारिश हुई इससे नदी नालों का जलिस्तर बढ़ गया है पुच्च में शुकरवार सुबह जोरडार बारिश से पुच्च को कश्मीर से जोडने वाली मुगल रोड पर रता च्छंब में पत्थर गिरे, सड़क पर भुसकलन से यातायाद पूरी तरह से बंद हो गया रोड पर वाहनों की कतारे लगे, फोशाना चेक पोस्ट और बहराम गल्ला चेक पोस्ट पर कश्मीर जाने वाले वाहनों को रोग दिया गया यहां पांच घंटे तक रागिर फसे रहे, शाम चार बजे मलबा हटा कर यातायाद बहाल किया गया परगवाल में सुबर ढ़ाई घंटे जमकर बारिश हुई, कई गाओं का संपर्क तूट गया, वही नदिया नाले उफान पर है इस बीच मौसम विभाग ने जम्मु कश्मीर में खराब मौसम को लेकर चेतावनी जारी की है मौसम विभाग के निदेशक सोनम लोडस ने कहा, मौसमी हवाओं और पश्मी विभोक्ष के प्रभाव के तहट, साथ से नौ जुलाई के दोरान जम्मु कश्मीर में गरत चमक के साथ भारी बारिश होने के आसार है जम्मो संभाग के कुछ स्थानों पर भारी से बहुत ज़्यादा बारिश हो सकती है